और अभी हम देख रहे हैं शादी का एल्बम, जब माँ की शादी हुई थी तो मामा जी बहुत छोटे थे। कुछ लोग इसको अंजीर समझते हैं, जिनको डायबिटीज़ होता है उनके लिए भी ये जूस काफ़ी फायदेमंद होता है।
बड़ा कमजोर लेग पीस है। <laughs> इस मुर्गी को पोलियो था क्या?
ये तो अब अपनी मम्मी से डरता है नहीं। होमवर्क करेंगे ठीक है? अनुज, अनुज, ला अनुज, अनुज, यार रंग ले दो। Happy Holi. Hello everyone, good morning, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। आज भी Holi है और सुबह सुबह जैसे ही मैं उठा, देखो मेरे पे सीधे कलर ही लग गया।
मैं तो उठा भी नहीं था जो बिस्तरी में आ गए।
अनुज पे आज बिस्तरी में कलर लगा। बाकी देखो धूप भी घर के बिल्कुल पास में आ गई है। मैं भाग भाग कर नीचे से यहाँ छत में आया, लेकिन यहाँ पे आते आते कलर लग ही गया। आज देखते हैं आज का हमारा क्या प्लान होता है। हो सकता है कहीं outdoor cooking पे भी जा सकते हैं। सुबह के अभी साढ़े आठ हो रहे हैं। आज बहुत दिनों के बाद हमारे यहाँ आए हैं नाना जी और मामा जी। मामा जी आजकल छुट्टी आए हैं।
मामा happy Holi.
Happy Holi. ये क्या है? मुँह तो धो ले भाई।
अभी और भी रंगना है। मुंह धो।
देखो अभी बढ़िया वाली धूप आ गई है। अनुज अभी भी रंग में ही है।
जब नहाना ही है तो मुंह क्यों धोना है? एक बात बताओ मेरे को,
अब कौन लगाएगा रंग?
पानी तो डालेंगे।
अब आज हमने वैसे नदी किनारे जाना था outdoor cooking पे, लेकिन आज नाना जी और मामा जी आए हैं तो अब ये वाला प्लान कैंसिल हो गया है। प्रदीप तो तैयार था यहाँ पे। मुझे आज भी याद है जब भी मैं अपने ननिहाल जाता था तो मामा जी के साथ सबसे ज़्यादा रहता था। और मामा जी तो अब सर्विस करते हैं तो अब घर आना जाना कम ही होता है। देहरादून में भी मामा जी का घर है, तो इस बार आजकल गांव आए हैं तो इसीलिए हमारे यहाँ भी आ गए। अब यहीं घर के पास में हमने खेतों में अपने गाय बैल लगाए हैं, जो कि यहाँ ठीक यहाँ पर चल रहे हैं। अब माँ की शक्ल भी देखो कैसे हो रखी है, रंग लगाया होगा वो भी नहीं निकला। और ये नाश्ता है मामा और नाना जी के लिए। सभी लोग आज घर ही में हैं तो मैं बार बार यहाँ खेतों की तरफ आ रहा हूँ गाय बैलों को देखने के लिए।
और अभी हम देख रहे हैं शादी का एल्बम, जब माँ की शादी हुई थी तो मामा जी बहुत छोटे थे।
अभी तो ठीक यहाँ ऊपर की साइड है, उन पे नज़र रखनी है क्योंकि वो यहाँ से नीचे की तरफ जा सकते हैं, वहाँ गेहूँ के खेत हैं हमारे। गांव के ऊपर वाले जंगलों से देखो खूब सारा धुआं उठ रहा है, किसी ने शायद वहाँ पे आग लगा दी है। और ये यहाँ पर है हमारा रांसी गांव। अब गांव में आज के दिन भयंकर Holi खेलते हैं, पूरे डीजे की आवाज़ हल्की हल्की यहाँ तक सुनाई दे रही है। और अभी शायद अनुज भी चला गया ऊपर गांव में Holi खेलने के लिए।
सामने वाले पहाड़ पे देखो मेरी माँ घास के लिए जा रखी है और गांव के कुछ और चाची बॉडी भी गई हुई हैं वहाँ पे। हमारी गाय देखो यहाँ ऊपर आ गई है घर के। चल चल है। बाकी मुझे लग रहा है दूसरी साइड चले गए हैं, ये उनसे अलग आ गई। इस वाली टहनी पे देखो खूब सारे तिमले लगे हुए हैं। कुछ लोग इसको अंजीर समझते हैं, सेम अंजीर के जैसा ही दिखता है, लेकिन ये अंजीर नहीं है, ये उसी की कोई प्रजाति है दूसरी। बाकी आजकल देखो आड़ू के फूल फूले हुए हैं, बड़े प्यारे लगते हैं। और ठीक पीछे देखो बर्फ के पहाड़ भी बड़े प्यारे चमक रहे हैं। अब मामा जी बहुत टाइम के बाद हमारे यहाँ आ रहे हैं, कैसा लग रहा है मामा जी?
बहुत अच्छा है।
और अभी हम देख रहे हैं शादी का एल्बम, जब माँ की शादी हुई थी तो मामा जी बहुत छोटे थे। तो चलिए जी फाइनली मामा जी ने एल्बम में खुद को पहचान लिया। ये यहाँ पर देखो इतने छोटे थे उस टाइम पे। हम भी तो नहीं हम या हम और ये बगल पे हम है मिचो ना ये भेजी छो।
हम्म? भेजे यो फूल पकड़े।
<laughs> पहले वाले लोगों को भी फोटो खींचने का बड़ा शौक रहता था, उस टाइम पे यही मेमोरीज रहती थी। आजकल तो बहुत सारी वीडियोज के ऑप्शन हो गए हैं और हमारे पास वो पुराना वाला Camera अभी भी है, हमने संभाल के रखा है।
हाँ, तबीयत ठीक है?
हाँ ठीक है, बता ठीक है।
हाँ।
चलिए जी अभी माँ भी आ गई है जंगल से।
सच में वो बोले वो फोन करे दे सवेरे चले।
गुब्बारा दो मेरे पास, मैं फोड़ता हूँ, प्लीज प्लीज। अभी देखो अनुज भी Holi खेल कर आ गया गांव से, मजा आया?
अरे खिचड़ी में लपड़ा उन्होंने मुझे।
कि मैं तो देखो।
मेरे को तो एक बार लपड़ा और को दो दो बार लपड़ा।
अभी शाम के पाँच बज रहे हैं, मामा जी और नाना जी भी चले गए हैं अपने घर के लिए और आज यहाँ पर बड़ी चहल पहल बनी हुई है। एक दूसरे पर पानी, पानी क्यों डाल रहे हैं? और इसने देखो पिचकारी नहीं है तो इसमें छेद कर रखा है। डरेगा क्या? घर में छोटे छोटे बच्चे खेल रहे हैं, नमीस भी आया हुआ है और ऊपर ताई लोगों के यहाँ से भी प्रियांजल और प्रिंस आए हैं यहाँ पे खेलने के लिए। Holi समाप्त हो गई अब। अब कहते हैं ना जिस घर में छोटे बच्चे रहते हैं उस घर में रौनक तो बनी रहती है और बच्चों के साथ साथ बड़ों में भी थोड़ा सा बचपना आ जाता है उनके साथ रहकर। मैं तुम्हें पकड़ूंगा, भागो।
और यहाँ पर ओखली में चाची जी लगी हैं सोयाबीन का चौसा बनाने में। परसों तो अनुज ने जलाया था, आज खूब सारा बना दिया ताकि टाइम आने पे अनुज को फिर से भूनना ना पड़े। और साथ में यहाँ पे रिंकी भी बैठी हुई है। यहाँ पर ये है अखरोट का पेड़, इस पे भी छोटी छोटी कोपलें आने लग गई हैं। कुछ दिनों के बाद चारों तरफ एक अलग ही हरियाली का माहौल रहेगा। टबू अनुज और दिव्यांशु भी चले गए हैं अभी सामने नेट में क्रिकेट खेलने के लिए। अब जहाँ पर ये नेट लगाया है उसी खेत के पास में देखो पापा ने कुछ दिन पहले एकदम घेराबाड़ी कर रखी है, क्योंकि इस नीचे वाले खेत में हम कुछ दिनों के बाद आलू बोएंगे, तो सब जगह से बंद कर दिया, उधर, उधर से दीवार लगा दी। यहाँ पर ऐसा होता है कि सुअर और सोलू जिसको साई बोलते हैं वो बहुत नुकसान कर देते हैं, तो इसलिए घेराबाड़ी ज़रूरी है। अब ऐसा नहीं है कि ये बाढ़ कर दी तो फिर भी जो फसल बोएंगे वो बच जाएगी, लेकिन अपनी तरफ से तो करनी ही है। और यहाँ पे आते ही देखो अनुज घर से ले आया है फिर से फ्राई पैन, पानी और साथ में ये है जी हमारा मैगी पॉइंट, जहाँ पर हम अक्सर आया करते हैं। आग तो मैंने अभी मस्त यहाँ पर जला दी है, फ्राई पैन उसमें रख दिया है। बाकी अनुज काट रहा है यहाँ पे प्याज। अरे यार ढंग से काटना, उसमें काट, ये तो नीचे ही काट रहा था पत्थर में। दिव्यांशु ने यहाँ पे सारी मैगी को इस कटोरे में डाल दिया है। शाम के टाइम पे ये बेस्ट जगह है यहाँ से सामने जंगल की ओर देखने की। कभी-कभी वहाँ हिरन दिखते हैं, कभी-कभी जंगली मुर्गे भी दिखते हैं, लेकिन सच बात तो है जितनी बार भी हम ऐसे सोच के आते हैं कभी भी नहीं दिखते हैं। दिखा आज तक कभी हिरन?
बिन जिस दिन वो कुंकड़ता रहता है, रोता रहता है हिरन यहाँ पे ना।
और अनुज आज कौवा बिरयानी वाले एक्टर की तरह लग रहा है <laughs> कमजोर कमजोर।
बड़ा कमजोर लेग पीस है।
<laughs>
इस मुर्गी को पोलियो था क्या?
हाँ वही वाला। अनुज की मसाला मैगी पता नहीं कब तक बनती है, अंधेरा भी हो गया है अभी। कितना टाइम लगेगा?
लग गया, बन गई ये।
आहा ठंड भी लग रही है अभी। मैं तो बैठता हूँ आग के धोरे। हेयर कटिंग भी कौवा बिरयानी वाली कर रखी है। <laughs> गाइज आप लोग बताना कि सबसे ज्यादा किसमें है।
हाँ मैं इस पे हाँ हाँ
अनुज किस पे खाएगा? फ्राई पैन पे। आप लोग बताना फ्राई पैन पे ज्यादा है कि कम है।
इन दोनों में भी दिखाओ ना।
इन दोनों में भी दिखा दिया, मेरे पास तो नहीं है कहीं ज्यादा।
तो,
<laughs> तो चलिए जी गर्मा गर्म मैगी का आनंद लेते हैं और उसके बाद घर के लिए निकलते हैं। दिखने में तो एकदम बढ़िया लग रही है, ये देखो। अभी मैगी हमने खा दी है। जब तक मैगी बन रही थी तब तक हम FACEBOOK PAGE पे लाइव जुड़े हुए थे, बहुत सारे लोग जुड़े भी थे। घर में अभी हम लोग आ गए हैं और अब नमीश का थोड़ा बहुत होमवर्क है तो उसको करवाना है। ये तो अब अपनी मम्मी से डरता है नहीं। होमवर्क करेंगे, ठीक है? क्या करेंगे?
होमवर्क।
हाँ हैन दिखाओ, हैन।
हैंड कौन सा? ये?
हाँ कैट, सी फॉर कैट।
ये। ये।
गुड। मैंगो।
मैंगो ये।
मजा आ रहा है पढ़ने में?
हाँ।
मम्मी कैसे पढ़ाती है?
हम्म?
मम्मी मम्मी अच्छा पढ़ाती है। चलो आज के लिए बहुत हो गया, मम्मी के पास दो।
अब फोन देखना है।
हैं?
फोन।
फोन देखना है?
हम्म।
ज्यादा पढ़ लिया नहीं?
हम्म।
ज्यादा पढ़ लिया। कल हमने जो buransh ka juice बनाया था वो एकदम बनकर तैयार हो गया है, उसमें चीनी की चाशनी भी मिला दी है। ठीक है,
खोटो
हल्का टेस्ट। अभी थोड़ा सा मैंने टेस्ट किया है, एकदम बढ़िया हो रहा है। और जो हार्ट के पेशेंट रहते हैं इनके लिए भी ये फ़ायदेमंद होता है, साथ में जिनको डायबिटीज़ होता है उनके लिए भी ये जूस काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। बस जूस तैयार हो गया है, अब इसको अच्छे से इन गैलनों में पैक करना है। और आज हमारे यहाँ देखो जेठी भी आई है। अब जेठी है बड़ी माँ की दीदी,
इसको तो जूस देना है नहीं देना है?
देना है।
पक्के मामू से पहले परमिशन ला।
देना है।
मामा जूस देना है।
कितना पिएगा?
हैं?
कितना पिएगा?
थोड़ा सा।
पहले टेस्ट ला वाले इसका, अच्छा लगेगा तो फिर मांगना।
हम्म? अच्छा।
अच्छा है। दिव्यांशु और अनुज आज हमारे ही यहाँ है, मैच देख रही है अभी। ले लो गुजिया। हम लोग अभी मस्त बैठकर मैच देख रहे हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि आपके इस बार फेवरेट टीम कौन है आईपीएल में। अनुज की कौन सी है?
मुंबई।
हार्दिक पांड्या की वजह से।
हम्म।
दिव्यांशु की चेन्नई।
चेन्नई।
मेरे पहले मुंबई थी जब रोहित शर्मा कैप्टन था वहाँ का, तो अब मुंबई नहीं है इस बार। आप लोग गेस करना कौन हो सकती है इस बार, क्योंकि जब हम गांव की टीम से भी क्रिकेट खेलते हैं तो मेरा जो जर्सी नंबर है वो है 18, तो हो सकता है इस बार आरसीबी कप ले आए, देखते हैं।
जा ये पाँच पाँच कप चिन्ह है।
आरसीबी वाले बहुत ट्रोल होते हैं <laughs> लेकिन मुझे इस बार उम्मीद है कि आरसीबी वाले पक्का जीतेंगे, थोड़ा सा लक साथ दे अगर।
जा बैठ जा, बैठ जा। अरे तुम मैं जा, अरे मैं चल जा,
वो चेन्नई वाला।
<laughs>
अरे मैं चल जा।
ये मुझे बेड से नीचे भगा रहे हैं आरसीबी के फैन बोल के।